दोस्तों ड्राइंग के ऐसा पाउरफुल मीडिया में है जो हमें एक्सेस प्रोवेट कराता है कि हम हमारे थौट्स फिलिंग्स और इमर्शन को एक आर्टिस्टिक वेए में एक पीपर के पर ड्रो करें जिसे देखके आसानी से लोग समझ सेके बट कई बार एक दिक्कत इसको एक आर्टिस्टिक वेए में पेपर के पर ड्रोन नहीं कर पा रहे हैं तो आपकी इन ही दिक्कतों को सलुशन पाने के लिए आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मैं और मैं आपको साबित करता हूं मैं ड्राइंग क्लासेश में झाल झाल तो दोस्तों ड्राइंग को आप इस तरह से मत लीजे कि जिसको आप देखे कि यार यह मेर से नहीं बने का ड्राइंग इत्ती कुछ कॉंप्लेक्स चीज नहीं है यह सिर्फ कुछ लाइंस का कलेक्शन है जिनको आपस में जोड़ने के तरीके को ही ड्राइंग कहते हैं तो इन ही अलग अलग तरीकी को जानने के लिए हम चलते हैं हमारी art table पे तो दोस्तों जो basic drawing में आपको बताने जा रहा हूं उसके लिए हमें चाहिए एक drawing sheet जो यह रही और एक pencil बट pencil के लिए कई सारे लोग आपको एक पुरा pencil set लेने को recommend करेंगे जिनके अंदर अलग-अलग Shades की Pencil होती है ताकि आप अलग-अलग तरह से Shade Variations दे सकें बट मैं कहता हूँ आप इन सब के अलावा वही Shade Variations इस एक पुरानी सी यूज करी हुई Regular Pencil से भी दे सकते हैं तो अब इस एक Regular यूज करी हुई Pencil से Shade Variations देने के लिए हमें इसकी Holding ट्रिक्स देखने पड़ेगी तो कई सारे लोग Pencil को इस तरह से पकड़के लिखते हैं इस तरह से Pencil पकड़के लिखने से एक तिक्कत सामने आती है कि आप बहुत ज्यादा Unwanted Pressure अप्लाय करने लग जाते हैं उससे आप Shade Variations नहीं दे सकते हैं आप जो भी करेंगे वह सिर्फ डार की दिखेगा तो इसका एक Solution है कि हम Pencil को इस तरह से पकड़ें अपनी नीचे वाली दो उंग्लियों से आप Force Maintain कर सकते हैं अपनी इसाब से एड्जेस्ट कर सकते हैं और Thumb Support के लिए तो अब मैं आपको इससे एक waveform बना के दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से Pressure Maintain करा यहां पर और यहां पर बट इस जगे पर मैंने मेरी इन दो फिंगर्स से Pressure Change कर दिया और एक Light Variation आया यह देखी वापस मेरी इन दो फिंगर्स पर ध्यान दीजेगा आप देखिए किस तरह से यहां पर चेंज हो रहा है वह भी वेतर रेगुलर पैंसिल तो दोस्तों क्योंकि अब हम यह जान चुके हैं कि हमें एक रेगुलर पैंसिल की हैंप से भी हमें हमें कैसे Shade Variations देना हैं तो अब हम अगले स्टेप पर चलते हैं जो कि आता है Basic Figures का Basic Figures मेरे खेल से आपको रिकॉल हो रहा होगा Circle, Square, Rantaggle का हम इन ही में से एक बनाने जा रहे हैं और उन Basic Figures को बनाने के लिए हमें इन ट्रिक्स का ध्यान रखना है तो दोस्तों क्योंकि अब हम यह सीख चुके हैं कि हम एक Regular Pencil की Help से भी Shade Variations कैसे दे सकते हैं तो अब हम चलते हैं हमारे Next Step पर जो कि आता है एक Basic Figures को बनाना तो कोईसी भी Basic Figures या किसी भी Drawing को बनाने के लिए हमें सबसे पहले Light Shade का यूज़ करना पड़ता है तो जैसे मैंने ट्रिक बता ही थी आप नीचे आरी दो फिंगर से Pressure Maintain कर सकते हैं तो उसका यूज़ करते हैं Light Shade में हम एना बनाना Tribe चलो करते हैं मैं आपको यह Circle बनाने जब बता रहा हूँ तो Circle के लिए हमें कई सारी Lines Light Shade में यूज़ करनी पड़ेगी आप डायरेक्ट एक फिगर मत बनाएगे क्योंकि वह कई बार गलत बनता है तो एक परफेक्ट फिगर बनाने की कोशिश नहीं करते हुए हम कई छोटी-छोटी Lines को बनाते हैं जिससे हमें Almost हमारा Desired Output मिलने लग जाता है आप देख सकते हैं मैं Light Shade का यूज़ करते हुए एक Circle को बनाने की कोशिश कर रहा हुँ कई सारी Lines का यूज़ करते हुए मैंने आपको पहले भी का था कि Drawing सिरफ Lines का Collection है जिनको आपस में जोडने का तरीका ही Matter करता है यह अलग-अलग Shade में हमने बना ली हमारा Circle काफी हद तक अच्छा लग रहा है अब हम इसे Dark कर लेंगे तो आप देख सकते हैं हमने हमारा Circle यहां Dark कर दिया है तो अब जो अगली चीज़ हमें करनी है वह है Light का Direction देखना सपोस किजिए मैं मेरी Light यहां से Zoom कर रहा हूँ तो Light यहां से आरी है तो अब्यस ही बात है यह पोर्शन पे Light होगी तो यह चमकेगा और यह वाला Dark साइड होगा क्योंकि यह Ball है और Circle है तो यह इस तरह से होगा तो All you have to do is do Shading in this section प्रेशर के साथ नहीं यह देखिए हमने किस तरह यहां पे Light Shade से यह कर आया है तो अब हमें इसी को आगे बढ़ाना है यह हमारा Dark Side आ चुका है अब Light Side में हम obviously observe करते हैं कि एक Fixed Point पे Light को जदा ही reflect होती है तो हम वह Portion बना देते हैं यह देखिए यह हो गया अब इसके बाद यहां पे थोड़ा Dark Side आएगा हो गया अब वापस डार्क साइड में आते हैं और नीचे की तरफ थोड़ा ज़्यादा डार्क करते हैं यह देखिए यहां पे काफी डार्क हो चुका है और यहां उपर हलका हलका लाइट है इसके और हलका लाइट करते हैं हो गया अब इसके बाद नेक्ष्ट फिंग जो हमें करनी है वह इन शेड को फैलाना यह काम आप रबड की हैं से भी कर सकते हैं और कॉटन की हैं से भी और अपनी फिंगर की हैं से भी मैं फिंगर की हैं से बताता हूं और एक बार यह काफी हलके से शेड फैलने लग जाए तो आप इसके बाद इसको पूरी बॉल में गुमा दीजेए उससे होगा क्या के हमें हमारा डार्क साइड तो मिल चुका है और यह जो रिमेनिंग लाइट डार्क शेड है यह हमारी इस बॉल को अपना कलर देने में भी हल्प करेगा अब लाइट यहां से आरी है तो यहां पर हमें इसका सर्फेस बनाना है सर्फेस पर भी बॉल की शेड आएगी तो आप डायरेक्ट एक फ्लैट सर्फेस पर ऐसे कर दीजे और अपनी फिंगर से कर दीजे तो आप देखिए एक अच्छे से फिनिशिंग टच के बाद हमारा यह काफी हद तक तयार हो चुका है बॉल लाइक स्ट्रक्चर असाइड यहां पर थोड़ा सा और फिर यहां पर लाइट और इट इस दन तो दोस्तो हमने हमारी इस वीडियो में क्या-क्या सिखा वह हम आपस रिकॉल करते हैं सबसे पहली चीज जो हमने सिखी वह यह है कि आपको अपनी आर्ट वर्क में शेड वेरिशन देने के लिए कोई बहुत सारी पैंसिल का सेट खरीदना कंपल सरी नहीं है आप एक रेग शेडिंग कैसे करे जाती है तो हमारी आज की इस क्लास को यहीं खतम करते हैं और अगर इस वीडियो ने कहीं न कहीं आपकी है तो इसको लाइक करना मत भूलेगा और सब्सक्राइब करना तो बिलकुल भी नहीं बस थैंक यू